Hello students, आज आपके सामने लेके आई हूँ LASER का क्वेश्चन नंबर टू। ये क्वेश्चन ट्वेल्थ के लिए चाहे engineering physics के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग टाइप में ही आता है, लगभग टेन मार्क्स का आ सकता है। एंड द क्वेश्चन इज कि what are Einstein A and B coefficient, Einstein के ए एंड बी कोएफिशिएंट के बारे में बताना है। ये क्वेश्चन सेकंड सेकंड फॉर्म में इस तरीके से आ सकता है कि find the transition probabilities for spontaneous and stimulated emission, जो कि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि स्पॉन्टेनियस क्या है, स्टिमुलेटेड Emission क्या है। ऐसा ये क्वेश्चन आपको आ सकता है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। ये डेरिवेशन थोड़ा सा समझ के चलें क्योंकि ये लेंथी ज़रूर है बट इतना टफ नहीं है। स्टार्ट यदि हम करते हैं तो सबसे पहले कोई भी डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं तो उसमें हमें कुछ अजम्पशंस होते हैं, कुछ चीज़ें मान के चलनी होती हैं। तो इसमें आप ये मान के चलते हैं कि let an assembly of atoms, यानी अगर कोई भी कहना चाहिए एक्टिव मीडियम है तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, असेंबली ऑफ एटम्स, यानी कि उसके अंदर किसकी असेंबली है, उसके अंदर कौन गैदर्ड है, एटम्स गैदर्ड हैं। जैसे आपने एल्यूमिनियम का रॉड लिया तो रॉड जो है वो एक्टिव मीडियम हुआ आपका, और उसके जो एटम हुए उसको आप क्या बोल सकते हैं, एन असेंबली ऑफ एटम्स। लेकिन कंडीशन जो है इम्पोर्टेंट है, उस पर ज़रूर ध्यान दें कि let an assembly of atoms, यहाँ कुछ एक कंडीशन है जो दी हुई है, क्या, थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट, यानी कि टेम्परेचर जो है वो लगभग कांस्टेंट है। यानी कि कहने का मतलब कि आपका जो लोअर energy स्टेट का जो एटम है वो हायर energy स्टेट पर फिलहाल नहीं जा रहा है, क्योंकि जो कंडीशन है वो इक्विलिब्रियम की है, आप हिंदी में कह सकते हैं साम्य अवस्था है, यानी कि जो आपका टेम्परेचर है वो क्या नहीं हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर टेम्परेचर आप लगातार चेंज करते रहते तो नीचे वाले जो एटम्स होते, लोअर स्टेट के जो एटम्स होते, वो लगातार एक्साइट होके कहाँ जाते रहते, अपर energy स्टेट पे। तो इस स्थिति में जबकि वो स्थिति कांस्टेंट ही नहीं है, हम किसी डेरिवेशन को करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। इसलिए हमने ये कंडीशन क्यों ली, उसका रीज़न यही है कि दोनों तरफ क्या हो जाए, जो नंबर्स हों किसके, एटम के energy स्टेट नंबर वन पे या energy स्टेट नंबर टू पे, वो क्या हो जाए, कांस्टेंट हो जाए। तो हमने कौन सा स्टेट लिया, थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट। टेम्परेचर क्या लिया इसके लिए, एट टेम्परेचर कैपिटल टी, ठीक है, विद इंसिडेंट Radiation. यदि एक आपका कहना चाहिए एक्टिव मीडियम है, मैंने बोला कोई भी एक प्लेट है, कोई बर्तन है, कुछ भी है जो एटम से मिलके बना है, उसके ऊपर आपने क्या किया, with incident Radiation of frequency nu, जो मैं आपको एग्जांपल देती थी कि उसके ऊपर हमने क्या किया, Radiation क्या किया, इंसिडेंट किया। तो जो Radiation हमने उसके ऊपर इंसिडेंट किया, लेट अस सपोज उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, न्यू है। और क्या माना है, and energy density is given by U nu, यानी कि energy density, energy per unit area, यानी जिस चीज़ के ऊपर Radiation इंसिडेंट किया जाता है, जिस एक्टिव मीडियम पर Radiation इंसिडेंट किया जाता है वो उस Radiation को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। और यदि वो एब्जॉर्ब करता है तो वो जो एब्जॉर्बेंस है वो पर यूनिट एरिया कितना है, क्योंकि पर यूनिट एरिया से हमें ये समझ में आ जाएगा कि एब्जॉर्बेंस जो है वो बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है। तो जितना भी वो पर यूनिट एरिया क्या कहना चाहिए Radiation एब्जॉर्ब करता है एटम, उसको किससे डिनोट किया है आपने, यू न्यू से। N one and N two be the number of atoms, कहाँ कहाँ, एन वन जो है वो है energy स्टेट, अ, वन में, यानी लोअर energy स्टेट में नंबर ऑफ एटम्स की संख्या, और एन टू जो है वो हायर energy स्टेट में नंबर ऑफ एटम्स की संख्या। तो एजम्पशंस को एक बार फिर से रिपीट करते हैं कि assumptions में हमने क्या-क्या माना। सबसे पहले जो हमने कंडीशन मानी, that condition is of thermal equilibrium state, यानी कि टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है। Temperature is given by capital T and frequency, जिस फ्रीक्वेंसी का Radiation इंसिडेंट होता है, होता है that is nu, energy density is U nu and number of atoms at energy state E1 is N1 and at energy state E2 is N2. ये इतने से assumptions लेते हुए हम आगे बढ़ते हैं। तो जो कहना चाहिए इंसिडेंट कहना स्टार्ट होता है, सबसे पहले क्या स्टार्ट होता है कि जो भी आपका मीडियम है उसके जो एटम हैं जो लोअर energy स्टेट पर हैं उनके ऊपर जैसे ही आपने आप बोला कि हम न्यू फ्रीक्वेंसी का Radiation क्या करते हैं, इंसिडेंट करते हैं, तो ये एटम उस energy को क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं और एक्साइट होकर energy स्टेट ई वन से कहाँ ट्रांजिट करते हैं, energy स्टेट ई टू पर। तो अगर ये energy स्टेट ई वन से ई टू पर ट्रांजिट करते हैं तो डेफिनेटली ये जो कहना चाहिए प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी वर्ड कहाँ से आ रहा है, एक्चुअली क्या है, नंबर ऑफ एटम्स की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो ये एग्जैक्टली बता पाना कि चार ऊपर गए या पाँच ऊपर गए या एक फिक्स नंबर बता पाना तो पॉसिबल नहीं है। सिर्फ एक अनुमान लगाया जा सकता है कि बर्तन यदि ठंडा है और यदि बर्तन हल्का सा गर्म होना स्टार्ट हुआ तो हम ये स्टार्ट कह सकते हैं कि कुछ एटम एक्साइट होके कहाँ आ चुके हैं, एक्साइटेड स्टेट में। तो इसलिए हमने उसको एक वर्ड दिया क्या, प्रोबेबिलिटी। मीन्स हम बात जो कर रहे हैं वो स्टैटिस्टिक्स में कर रहे हैं, हम एक पर्टिकुलर फिगर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए हमने इसको नाम क्या दिया, प्रोबेबिलिटी। तो ये जो प्रोबेबिलिटी होगी, सबसे पहले जो प्रोबेबिलिटी होगी वो किसकी होगी, the probability of stimulated absorption, absorb किया है from E one to E two. अब ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, is directly proportional to U nu. जितनी energy जो कहना चाहिए वो एब्जॉर्ब करेगा पर यूनिट एरिया, उतनी ही energy के साथ वो क्या कर पाएगा, ऊपर ट्रांजिट कर पाएगा। जो मैं आपको हमेशा बताती थी क्या कि इसका जो लेवल होता है वो कितना होता है, E two minus E one. जो एग्जाम्पल दिया करती थी कि यदि यहाँ पर जो है, यदि वन यूनिट है, यहाँ यदि फाइव यूनिट की energy का जो ये लेवल है, तो E two minus E one, five minus one, यानी इस एटम को लगभग कितना radiation per unit area absorb करना होगा, फोर यूनिट का करना होगा, तब कहीं जा जाके ये एटम कहाँ पर शिफ्ट हो सकता है, ट्रांजिट कर सकता है हायर energy स्टेट पर। तो इस तरह से ये जो प्रोसेस है क्या है, स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन, और जो प्रोबेबिलिटी है एटम्स की नीचे से ऊपर जाने की, उसको शो करने के लिए हमने प्रोबेबिलिटी को शो किया पी से, और from one to two therefore we have written Y one two two. इसमें कंफ्यूजन ना हो, मैं स्पेशली क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जनरली स्टूडेंट्स यहाँ पर वन टू से कंफ्यूज होते हैं और यहाँ पर टू वन लिख के आते हैं। यहाँ फर्स्ट energy स्टेट से सेकंड पे जा रहे हैं, then the probability of atoms from lower energy state one to higher energy state two is directly proportional to U nu, और you can say energy density per unit area. यदि हम इस प्रोपोर्शनल को हटाते हैं तो कोई ना कोई कांस्टेंट जरूर आएगा। तो ये जो कांस्टेंट होता है, इस कांस्टेंट को आप बोलते हैं बी वन टू, और ये जो बी वन टू ही होता है, यही जो है सबसे पहले आइंस्टाइन का कौन सा कोएफिशिएंट कहलाता है, आइंस्टाइन का किस प्रोसेस के लिए ये कोएफिशिएंट है, स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन के लिए। तो B two B one two is the coefficient of Einstein for stimulated absorption. तो सबसे पहले तो हमको एक कोएफिशिएंट मिल गया, that is we one two, और कहना चाहिए पहली प्रोसेस स्टार्ट भी हो गई। अब इस प्रोसेस में नेक्स्ट जो भी होगा उसके अनुसार हमको अगला स्टेप मिलेगा। तो नेक्स्ट प्रोसेस में क्या होता है, ये जो एटम है जो कि energy स्टेट ई टू पे पहुंच चुका है, ये डायरेक्टली जंप करेगा कहाँ पर, ई वन पर। अब यहाँ दो कंडीशंस हो सकती हैं, या तो ये स्पॉन्टेनियसली यानी खुद के नेचर के कारण जंप कर जाए, या दूसरा ये हो सकता है कि इसको हम कुछ एक्स्ट्रा Radiation दे दें और उस एक्स्ट्रा Radiation के साथ ये जंप कर पाए। इस तरीके से यदि हमारी नेक्स्ट प्रोसेस हुई तो वो क्या हुई कि a transition from E two to E one, E two to E one may occur आइदर वाया स्पॉन्टेनियस, या तो स्पॉन्टेनियसली आएगा और Stimulated Emission. और यदि ये दोनों चीज़ें होती हैं तो हम कह सकते हैं कि ये जो प्रोबेबिलिटी है कहाँ से कहाँ आने की, energy स्टेट 2 से energy स्टेट 1 पर आने की, इसको हमें दो चीज़ें सोच के चलना पड़ेंगी। इसलिए हमने इसको क्या नाम दिया, total probability. Total probability for E two to E one transition क्या हो जाएगी, किस तरीके से दे सकते हैं कि P for probability and second energy state से फर्स्ट है, देयरफॉर 2 1, कंफ्यूज बिल्कुल ना हो, 1 2 ना लिखें, 2 1 सेकंड से फर्स्ट में is equal to A two one plus B two one U nu. अब क्लियर दिख रहा है कि ए है मतलब कोई एक नया कोएफिशिएंट आया, तो चूंकि ये स्पॉन्टेनियसली भी नीचे आ सकता है तो ए टू वन जो आपका कोएफिशिएंट है that is also a Einstein coefficient but for spontaneous emission. और जो बी टू वन है ये है Einstein coefficient for stimulated emission. लेकिन देखने में एक बात आती है कि बीच में प्लस किया, समझ आता है कि टोटल प्रोबेबिलिटी है, दो केसेस हो रहे हैं, लेकिन जो यू न्यू है वो ए वन के साथ नहीं है, वो यू न्यू सिर्फ बी टू वन के साथ है। उसका रीज़न, उसका रीज़न ये कि ए टू वन जो है ये किसको आपको इंडिकेट कर रहा है, स्पॉन्टेनियस एमिशन को। और स्पॉन्टेनियस एमिशन में हम एटम्स के ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा Radiation इंसिडेंट नहीं करते हैं, वहाँ एटम खुद अपने नेचर के कारण सिर्फ यहाँ हायर energy स्टेट में इतना रुकता है और तुरंत कहाँ आता है, नीचे की तरफ आता है। चूँकि एक्स्ट्रा Radiation है ही नहीं तो वो Radiation उसने कितना पर यूनिट एरिया एब्जॉर्ब किया ये मैटर ही नहीं करता है, इसलिए ए टू वन के साथ यू न्यू नहीं है। लेकिन जब ये Stimulated Emission होता है तो इसमें हम उसके ऊपर क्या कराते हैं, एक्स्ट्रा Radiation देते हैं, और जब हम उसके ऊपर एक्स्ट्रा Radiation इंसिडेंट करेंगे तो वो उसको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। और वो अगर एब्जॉर्ब करता है तो वो पर यूनिट एरिया कितना एब्जॉर्ब करता है, उसकी डेंसिटी क्या है, उसको हमें लेना यहाँ मस्ट है। इसलिए इसमें ए टू वन के साथ यू न्यू नहीं आएगा, बी टू वन के साथ क्या आएगा, यू न्यू आएगा। प्लस क्यों हुआ, क्योंकि ये जो प्रोबेबिलिटी है ये मे बी आपको स्पॉन्टेनियसली मिल सकती है या आपको स्टिमुलेटेड तरीके से मिल सकती है। तो इस तरीके से हमारे सामने दो प्रोबेबिलिटीज़ आई जहाँ की एटम लोअर energy स्टेट से हायर पे गया और हायर से कहाँ आया, नीचे की तरफ आया।
लेकिन यदि हम ये बात करें कि नीचे से ऊपर कितने गए, तब हम जाके ये समझ पाएँगे कि जितना ऊपर जाएगा उतने ही एटम्स नीचे आएँगे, और जब वो नीचे आएँगे और वो Radiation देंगे तो उतने ही पावर की हमें क्या मिलेगी, LASER लाइट मिलेगी। तो ये बहुत मायने रखता है ये जानना कि कितने एटम ऊपर जाते हैं और कितने एटम क्या होता है, जितने ऊपर जाएँगे ऑब्वियसली वो सब कहाँ आएँगे, नीचे आएँगे। तो उसको आप क्या कह सकते हैं कि in energy state 1 the number of atoms that absorbs, क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं a photon and rise to the state क्या E two per unit time. यहाँ ध्यान रखें कि अगर हम कोई भी कैलकुलेशन करेंगे तो उसको हम कहना चाहिए कुछ ना कुछ एक निश्चित माप के अंतर्गत लेते हुए ज़रूर करेंगे। तो यहाँ हमने उसको क्या कहा कि उसने Radiation या उसने जो फोटोन एब्जॉर्ब किया वो कितने समय में किया पर यूनिट टाइम। वो एक सेकंड भी हो सकता है, एक मिनट भी हो सकता है, वन आवर भी हो सकता है। तो पर यूनिट टाइम यानी कि एक प्रकार से रेट निकालना। तो ये जो रेट है, रेट ऑफ ट्रांजिशन जो बन रहा है वो क्या बन रहा है कि जो आपका ट्रांजिशन 1 से 2 में, मतलब आपने जो सबसे पहले इक्वेशन लिखा था उसमें हमें डेफिनेटली किसका मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, एन वन का, क्योंकि आप सबसे पहले क्या मान चुके हैं कि नंबर ऑफ एटम्स जो ग्राउंड स्टेट पर हैं यानी कि ई वन स्टेट पे हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ एटम्स की संख्या आप पहले से ही अजम्पशन से मान के चले हैं कितनी है, एन वन। तो ये एन वन एटम ही होंगे जो उस energy को क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे और कहाँ जाएँगे, ई टू पर। तो now your first equation is as N one P one two is equals to N one V one two U nu, है ना। नाउ अब जबकि जो ट्रांजिशन हो रहा है वो सेकंड से कहाँ होता है, फर्स्ट में होता है, तो उतने ही एटम सेकंड से कहाँ आते हैं, फर्स्ट में आते हैं। तो उस प्रोबेबिलिटी को या उस रेट ऑफ प्रोबेबिलिटी को हम कैसे शो करेंगे, क्योंकि यहाँ नंबर ऑफ एटम्स कितने थे, एन टू माने थे आपने, तो जो नंबर ऑफ एटम्स जितने होंगे उतने ही कहाँ आएँगे, नीचे आएँगे। तो ये जो इक्वेशन आपका था कि जहाँ आप क्या लिखते थे कि पी टू वन यानी जो ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटी थी सेकंड से कहाँ थी, फर्स्ट में थी, जो किस किस का प्लस थी, ए टू वन यानी कि जो स्पॉन्टेनियस था, और दूसरा यानी B two one U nu. इसमें हमको दोनों तरफ ये जब रेट निकालना होगा तो डेफिनेटली किसका मल्टीप्लाई या कितने एटम आएँगे ऊपर से नीचे, उनकी संख्या जो होगी वो कितनी होगी, N two. So your finally equation becomes N two P two one is equals to N two A two one plus B two one U nu.
इसको यदि हमने इक्वेशन नंबर वन कहते हैं और इसको इक्वेशन नंबर टू कहते हैं तो हम वापस आते हैं हमारी उस कंडीशन पर जिस कंडीशन को हमसे सबसे शुरू में माना था, वो क्या थी? Under the condition of equilibrium state थी। इक्विलिब्रियम स्टेट मतलब टेम्परेचर को रेज नहीं किया जा रहा है, टेम्परेचर लगभग कांस्टेंट है, तो जितने एटम नीचे energy ले चुके हैं उन्होंने energy ली है और वो कहाँ राइज कर चुके हैं energy स्टेट ई टू पर, और टेम्परेचर में फ़िलहाल कोई चेंज नहीं है, हम टेम्परेचर नहीं बढ़ा रहे हैं, ना टेम्परेचर कम हो रहा है। तो ये जो, अ, कहना चाहिए नंबर ऑफ एटम्स हैं एन वन और एन टू, वो कुल मिला के उस समय उसी नंबर पे क्या है, कांस्टेंट है। तो यदि ऐसी कोई स्थिति होती है तो आपको उसको क्या बोल सकते हैं कि the number of atoms absorbing at, जो एब्जॉर्ब कर रहे हैं फोटॉन्स पर यूनिट टाइम किसके बराबर होंगे, is equal to the number of atoms emitting, निकाल रहे हैं, एमिशन कर रहे हैं, emitting radiation per unit time. इसको अगर मैथमेटिकली बोलें तो कैसा कह सकते हैं कि जितना एब्जॉर्ब करते हैं उतना ही क्या करेंगे, एमिट करेंगे। तो जितना उन्होंने एब्जॉर्ब किया उसको आपने किससे शो किया, उसको आपने शो किया N one P one two से, यानी कौन सा इक्वेशन था आपका, इक्वेशन नंबर वन। और दूसरा कितना एमिट किया, एमिशन, उसको आपने किससे शो किया, N two P two one से, यानी N two P two one. तो ये डेफिनेटली ये दोनों इक्वेशन जो होंगे वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। क्यों इक्वल हैं, because state is given thermal equilibrium state. जितना राइज करके ऊपर गया उतना ही कहाँ आया, नीचे आया। तो यदि ऐसी स्थिति है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इन वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं कि आपका जो N one P one two था एक्चुअल में वो किसके बराबर था, आपका N one P one two equation number one जो था वो किसके बराबर था, N one B one two U nu. तो आपने इसकी जगह इसको, इसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट की और आपका N two P two one जो था, जो आपका N two P two one था वो किसके बराबर था, इसके बराबर था। इसकी वैल्यू आपने इक्वेशन नंबर टू की यहाँ सब्स्टिट्यूट की। अगर हम इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, एन टू को अंदर लेके जाते हैं, तो हमको ये बात आती है कि इसमें से हम ऐसी कौन सी टर्म है जिसको हम क्या करें, सेपरेट करें। तो डेफिनेटली यदि हम यहाँ कर रहे हैं तो हम ये ज़रूर फाइंड आउट करना चाहेंगे कि energy density per unit area कितनी है। तो energy डेंसिटी की बात करते हैं तो energy डेंसिटी किससे डिनोट की है हमने, energy डेंसिटी हमने डिनोट की है किससे, यू न्यू से। तो यू न्यू, यू न्यू की टर्म को सेपरेट करने के लिए आप इसको जस्ट ट्रांसफ़र करते हैं, यू न्यू को कॉमन लेते हैं और यू न्यू की वैल्यू जो आती है वो क्या आ जाती है, N two A two one. ये पूरी जो क्वांटिटी है ये पूरी की पूरी ट्रांसफ़र हो जाती है एज अ डिनोमिनेटर।
तो इस तरीके से हमको क्या मिल जाती है, energy डेंसिटी। एक्चुअल में फिर हम वापस जाते हैं, यहाँ तक मैंने आपको जो भी बताया वो प्रोसेस या वो थी जो मतलब कहना चाहिए लगातार कहना चाहिए वन बाय वन हो रही थी। कैसे, पहले एब्जॉर्ब हुआ, उसके बाद ऊपर गया, ऊपर जाके फिर क्या हुआ, नीचे आया, स्पॉन्टेनियसली आया, स्टिमुलेटिंग आया। लेकिन अब जो भी प्रोसेस है वो थोड़ी सी कहना चाहिए टारगेटेड है कि एक्चुअल में हम अब इस डेरिवेशन में क्या फाइंड आउट करना चाहते हैं। अभी तक तो प्रोसेस टू प्रोसेस पूरा हमने उसको सिर्फ मैथमेटिकली कन्वर्ट किया, अब हम एक्चुअल में पाना क्या चाहते हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं। तो हम जा रहे हैं किस तरफ कि हमको किस किस का जो चाहिए ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ कौन कौन है, ए है और बी है, जिससे आप बहुत अच्छे से वाकिफ़ हो चुके हो। तो ए और बी का आपको रिलेशन चाहिए एक्चुअल में कि ए और बी का एक्चुअल में रिलेशन है क्या। तो वो अभी हमें फ़िलहाल तो बहुत क्लियर नहीं हो रहा है, क्योंकि ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन हमको कोई इतना बहुत क्लियर नहीं कर रहा है कि ए और बी का एक्चुअल में रिलेशन क्या है। तो यदि आपको ए और बी का रिलेशन चाहिए तो और यदि आपको टारगेट पे जाना है तो एक प्लैंक फार्मूला होता है जो कि जनरली आपका physics के स्टैटिस्टिक्स में यूज़ होता है। प्लैंक का फार्मूला हमें थोड़ा सा उसको देखना होगा क्योंकि उसके अनुसार ही हम क्या कर पाएंगे, इसके आगे बढ़ पाएंगे। So now our equation number third is U nu is equals to N two A one upon N one B two minus N two B two B two one. अब ये इक्वेशन, जैसा कि मैं बार-बार आपसे बोल रही हूँ कि इस इक्वेशन को अब हमको आगे ले जाना है थोड़े से टारगेट को लेके कि ये जो यू न्यू है ये कहलाती है energy डेंसिटी। चूँकि हम यहाँ पर बात स्टैटिस्टिक्स की कर रहे हैं, हमने एक वर्ड यूज़ किया है प्रोबेबिलिटी, तो physics में जब स्टैटिस्टिक्स physics की तरफ हम जाते हैं तो जो कहना चाहिए energy डेंसिटी का फॉर्मूला है प्लैंक का, वो जो है वो क्या है, U nu is equals to eight pi H nu by C cube one upon e raise to h nu by K T minus one. अब ये आ तो डायरेक्ट रहा है बट आपको याद रखना पड़ेगा इसको। उसका रीज़न ये है क्योंकि हम प्लैंक का फॉर्मूला यहाँ पर प्रूफ तो नहीं कर सकते, ये ऑलरेडी अपने आप में एक काफ़ी लंबा प्रूफ है, लेकिन यहाँ हमें इसकी ज़रूरत है कि ये जो यू न्यू है ये हमारी ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज से निकला हुआ है और ये जो यू न्यू है ये किसके द्वारा प्रूफ किया गया है, प्लैंक के फॉर्मूला के द्वारा। इसमें जितने भी टर्म्स हैं वो ज़रूर मैं आपको क्लियर कर सकती हूँ। तो इसमें एच सारे जानते हैं, प्लैंक कांस्टेंट है, न्यू फ्रीक्वेंसी है, सी स्पीड ऑफ लाइट है, ई एक्सपोनेंशियल पावर के ऊपर h nu by K is the Boltzmann constant, T is the absolute temperature. तो इसकी टर्म्स को मैं ज़रूर क्लियर कर सकती हूँ, इससे ज़्यादा तो आप इसको क्या, आपको बाय हार्ट तो इसको करना होगा। तो ये जो यू न्यू की वैल्यू है जो प्लैंक के फॉर्मूले से आती है वो ये आती है। मैंने आपसे क्या कहा कि इसके आगे जब हमें चलना है तो थोड़ा सा हम अपना टारगेट को याद रखें। इस टारगेट को याद रखने से हमको एक चीज़ समझ में आ रही है कि इस डेरिवेशन को, इसको यदि हम इससे कंपेयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसके जो टर्म्स होंगे और जो इसके टर्म्स होंगे वो क्या होना चाहिए, थोड़े से कॉमन होना चाहिए। तो यदि हम इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है वन, upon E E raise to H nu by K T minus one. तो यहाँ आप एक क्लू मेरा याद रखें कि यहाँ पर आपको कोशिश ये करनी है कि यहाँ का वन तो ना याद रखें, बट ये याद रखें कि यहाँ पर हमको क्या चाहिए, वन चाहिए, ताकि हम इसको आगे जाके कंपेयर कर पाएँ किससे, प्लैंक के फॉर्मूले से। तो यदि इतना सा याद रख लेंगे कि हमको यहाँ पे वन चाहिए तो ऑटोमेटिकली याद ये आ जाएगा कि इस इक्वेशन को हम किससे डिवाइड करें कि वहाँ पर वन आ जाए। तो इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसको यदि हम N two B two one से ही क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो यदि हम ऐसा करते हैं, किससे डिवाइड करते हैं, N two B two one से करते हैं, इस, इस टर्म को मैं छोड़ रही हूँ, बिल्कुल ना देखें इसको। N two B two one से यदि हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये जो इक्वेशन होगा ये क्या आ जाएगा, N two A two one यानी N two A two one divided by N two B two one, ऐसी इसको डिवाइड किया इस वाली टर्म को किससे, एन टू बी टू वन से, और lastly N two B two one is divided by N two B two one. तो जो मैंने आपसे कहा था वो चीज़ तो हमको अपना डिज़ायरेबल रिजल्ट मिल गया कि ये दोनों जब कैंसिल होंगे तो ये दोनों मिलके हमको क्या मिल गया, वन मिल गया, है ना। और इधर क्या बचा, बी वन टू, और यहाँ क्या बचा, बी टू वन। लेकिन again, again I am repeating कि हमने कंडीशन कौन सी ली है, थर्मल इक्विलिब्रियम ली है। थर्मल इक्विलिब्रियम में जितना इलेक्ट्रॉन वन energy स्टेट से टू पे जाएगा उतना ही इलेक्ट्रॉन टू energy स्टेट से वन energy स्टेट पे आएगा, क्योंकि जो है थ-, स्टेट कैसी है, थर्मल इक्विलिब्रियम। तो डेफिनेटली ये दोनों कोएफिशिएंट क्या होंगे, इक्वल होंगे। और यदि ये दोनों कोएफिशिएंट इक्वल हैं तो ये जो आपका डेरिवेशन में B one two B two one है इसको हम क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये बी वन टू है, चाहें तो हम इसको बी वन टू लिख लें तो भी कैंसिल हो सकता है, चाहें तो हम इसको बी टू वन लिख लें तो भी कैंसिल हो सकता है। तो अल्टीमेटली लास्ट में जो मिलता है वो क्या मिलता है, यहाँ से और क्या कैंसिल हो सकता है, एन टू कैंसिल हो सकता है। तो बचा क्या, A two one by B two one, A two one by B two one और साथ में N one upon N two, N one upon N two minus one. ये मेरा कहना था कि जनरली बच्चों को मैंने देखा है कि वो ये भूलते हैं कि हमें किस टर्म से डिवाइड करना है, और यहाँ चूँकि वन टू वन टू इतने बार आता है कि बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं अल्टीमेटली लास्ट में। इसलिए मैं आपको क्लू के लिए बताया मैंने कि आप पहले इसको लिखें तो आपको ऑटोमेटिकली याद आ जाएगा कि हमको यदि वन बनाना है तो हमको डिवाइड किस टर्म से करना है, तो उसको आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब, अब अगर हम इसको देखते हैं तो हमारा जो इक्वेशन है वो कहाँ थोड़ा सा डिफरेंट जा रहा है, इससे तुलना करनी है हमको हर जगह। तो अब यदि हमारा इक्वेशन ये मिला है तो यहाँ हमको कहाँ थोड़ा सा चेंज लग रहा है, हमको ये चेंज लग रहा है कि बाकी सब तो ठीक है बट यहाँ पर जो है N one upon N two नहीं है, N one upon N two की जगह क्या है, E raise to H nu by K T. तो स्टैटिस्टिक्स में ही एक होता है किसका, मैक्स बोल्ट्जमैन का क्या डिस्ट्रीब्यूशन लॉ होता है, जहाँ पर जो आपके एटम्स के नंबर हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन शो किया जाता है, यानी क्या किया जाता है, N one two N two number of atoms कितने होंगे energy स्टेट वन में, energy स्टेट टू में, ये नंबर ऑफ स्टेट का जो अनुपात होता है, रेशियो होता है, that is equal to E raise to h nu by K T. ये भी बच्चों अपने आप में एक पूरा डेरिवेशन है, बट यहाँ भी हमें डायरेक्ट क्या यूज़ करना है, रिजल्ट ही यूज़ करना है। तो अगर ये वैल्यू ये है और हम अगर एन वन एन टू की जगह पर इस वैल्यू को सब्सटीट्यूट करते हैं जो कि वहाँ लिखा हुआ है बोल्ट्जमैन रिलेशन, तो ये क्या बन जाता है, E raise to h nu by K T minus one. अब आप शायद मेरी बात पूरी तरह से समझ पाए होंगे कि यदि हम इससे इसको कंपेयर करते करते बना रहे थे तो हमने सबसे पहले उसको डिवाइड किया, उसके बाद मैक्सवेल बोल्ट्जमैन का इक्वेशन यूज़ किया E raise to h nu by K T, और अल्टीमेटली लास्ट में अब हमारे पास जो इक्वेशन बचा है वो इक्वेशन क्या बचा है, U nu U nu is equal to A two one by B two one. ये जो आपका N one by N two था ये क्या बन चुका है, E raise to h nu by K T minus one. अब इस इक्वेशन को यदि हमने एक नंबरिंग की किससे, फाइव से, ये इक्वेशन है आपका नंबर फोर। तो यदि जो बार बार कह रही हूँ कि इनको ही हमको क्या करना है, इक्वेट करना है, तो फोर और फिफ्थ को यदि आप कंपेयर करते हैं तो क्या रिजल्ट निकलता है कि इसकी वैल्यू अगर आप उसके बराबर सब्स्टिट्यूट करते हैं तो देखते हैं कि ये जो टर्म है E one upon E raise to h nu by K T और इसमें ये जो टर्म है one upon E raise to h nu by K T, ये दोनों टर्म क्या हैं, कॉमन है, तो ये दोनों क्या हो सकते हैं, कैंसिल हो सकते हैं। तो यदि ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं तो लास्ट में फिर हमारे पास क्या बचा, लास्ट में हमारे पास सिर्फ क्या बचता है, लास्ट में हमारे पास सिर्फ बचता है एट पाई, एट पाई क्या बचता है, eight pi h nu by C cube is equals to A two one by B two one, सिर्फ इतना बचता है। और यही तो हमें चाहिए था, हमें चाहिए था ए और बी का रिलेशन। तो ए और बी का जो रिलेशन आपका निकला, ये क्या निकला आपका, A two one by B two one. और इसमें यदि हम इसको देखते हैं तो इस रिलेशन में हम यदि बात करें तो एट भी कांस्टेंट है, पाई भी कांस्टेंट है, एच भी कांस्टेंट है, सी भी कांस्टेंट है। तो इसको हम जनरली बोल सकते हैं कि A two one by B two one is directly proportional to nu. Question कभी-कभी ऐसा भी आता है कि ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ सिर्फ और सिर्फ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं, किसके, जितना आपका जो Radiation था वो इंसिडेंट किया गया था, जो उसकी फ्रीक्वेंसी थी, सिर्फ और सिर्फ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं, फ्रीक्वेंसी के। तो क्वेश्चन हो सकता है मे बी आइंस्टाइन के ए ओ बी कोएफिशिएंट के नाम से ना आए, बल्कि ऐसा आ जाए कि prove that the transition probabilities are directly proportional to the frequency nu. Now A and B coefficient in one shot, how can we solve the, how can we derive the equation? So we are just starting from energy state E1 to E2.
What's the probability? 1 to 2 is equals to B12 U nu. It was equation number 1. Now second, secondly, from E2 to E1, the probability was P21, and it is the total of A21 plus B21 U nu, and now this is the equation number 2. So these are the probabilities, and now the rate of transition, and the rate of transition is N1 P12 is equals to N1 B12 U nu, equation number 3, because number of, uh, atoms in the lower energy states are N1, and secondly at the energy state E2 N2 P21 N2 A21 plus N2 B21 U nu, and now this is the equation number 4. So <clears throat> in short we can say कि जितना हमने जो भी इक्वेशन दोनों लिए उनको किस तरीके से रेट में कन्वर्ट किया, फिर कौन सी कंडीशन आपने अप्लाई की, थर्मल, थर्मल इक्विलिब्रियम की कंडीशन। और थर्मल इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या कहती है कि दोनों रेट क्या होंगे, सेम होंगे, जितने इलेक्ट्रॉन नीचे से ऊपर गए उतने ही इलेक्ट्रॉन ऊपर से कहाँ आए, नीचे की तरफ। And P12 is equals to N2 P21. So we are just equating equation number 3 and equation number 4. N1 B12 U nu is equals to N2 A21 plus N2 B21 U nu. Okay. So <clears throat> now this is the this is the state of thermal equilibrium. Now how can we solve it? Now we have to just separate U nu means energy density. So for that N1 B12 U nu minus N2 B2 one, N2 B21 U nu, and the remaining is N2 A21. We can take common U nu, remaining was N1 B12 minus N2 B21, and here N2 A21. Therefore, U nu is equal to, therefore U nu is equals to N2 A21 upon N2 A21 upon N one B one two, N one B one two minus N two minus N two B two one, N two B two one. यहाँ मैंने आपको क्लू दिया था कि यहाँ हमें कोशिश क्या करनी है वन बनाने की, क्योंकि जहाँ हम energy डेंसिटी पे आते हैं वहीं हम किस इक्वेशन पे पहुँच जाते हैं, इक्वेशन ऑफ मैक्सवेल बोल्ट्जमैन। और मैक्सवेल बोल्ट्जमैन का इक्वेशन जो है वो क्या कहता था, N one upon N two is equals to E raise to H nu by K T. This is MB equation, through the MB equation, and the second one, the Planck's formula was U nu is equals to 8 pi h nu cube by c cube in the bracket 1 upon e raised to h nu by kt minus 1. Here we are taking U nu, here also Planck formula given, given U nu, so we can compare it. यदि हम इसको कंपेयर करते हैं तो मैंने आपको एक क्लू दिया था कि यहाँ हमें कंपेयर करने में किसको ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या हमारे पास आ जाए वन, और यदि वन चाहिए तो डेफिनेटली हमें डिवाइड भी किससे करना होगा, N two B two one को। तो यहाँ तक हमारे कितने इक्वेशन हो गए थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। तो इसको मैं दे सकती हूँ equation number fifth. Okay, so now dividing the equation number fifth by, by N two B two one. Why? Because we want here 1. Okay, so now dividing equation number 5 by N2 B2 1, so U nu is equal to N2 A21 upon up N2 A21 upon N2 B21 upon N1 B12 upon N2 B21 minus N2 B21 upon N2 B21. So N2 B21, N2 B21, these, these are the terms will be cancelled out. And now here B12 B21, thermal equilibrium state पर at the thermal equilibrium state B12 is equals to B21. Already काफ़ी कुछ एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, यहाँ बिना एक्सप्लेन किए हुए फटाफट डेरिवेशन ही देख रहे हैं। B12 is equals to B21, so we can cancel this B12 to B21. So now the remaining was U nu is equal to, क्या था रिमेनिंग यहाँ पर? यहाँ पर आपका N2 से N2 कैंसिल हुआ था, तो रिमेनिंग क्या था यहाँ पर? यहाँ रिमेनिंग था A21 by B21, A21 by B21, B12 B21 चूँकि एक से हैं ये कैंसिल हो सकते हैं, remaining N1 upon N2 minus यहाँ पूरा कैंसिल हो गया। तो जो हम चाह रहे थे, जिसके लिए हमने ये स्टेप लिया था कि हमको यहाँ 1 चाहिए था, ये 1 यहाँ आ गया। ठीक है, अब यदि हम इसमें बोल्ट्ज़मैन का रिलेशन यूज़ करते हैं तो ऑटोमेटिकली हम देख रहे हैं कि N1 upon N2 already given है अकॉर्डिंग टू, आप कह सकते हैं इसको क्या कहलाता था ये, बोल्ट्ज़मैन्स डिस्ट्रीब्यूशन लॉ। तो ये बोल्ट्ज़मैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ क्या कहता है, E raise to H nu by K T, H nu by K T, therefore U nu is equals to A two one by B two one upon E raise to H nu by K T minus one. So <clears throat> जो हम आपसे बार-बार बोल रहे थे कि हमको अपने यू न्यू को एक्चुअल में किससे कंपेयर करना है, प्लैंक के फॉर्मूले से जो हमें energy डेंसिटी यू न्यू मिलती है। तो यदि हम इन दोनों को कंपेयर करते हैं, so here we can say this is the equation number 6 and now this is the equation number 7. So we are just equating, we are equating equation number 6 and 7. Okay, so RHS are the same, so we can equate these equation. 8 pi h nu cube by c cube in the bracket 1 upon e raised to h nu by kt minus 1 is equal to A21 by B21 upon e raised to h nu by kt minus 1. Here both other terms are same, so we can cancel these terms. Now the remaining 8 pi h nu cube by c cube is equal to A two one by B two one, और we can say 8 is the constant, pi is the constant, h is the constant, and c, the speed of light, it is also a constant. So in short we can say the ratio of transition from 2 to 1 upon B21 is directly proportional to nu cube, or you can say the cube of the frequency. So this is the relation between the stimulated, stimulated transition and the spontaneous transition, and these are called the Einstein's coefficient. तो इस तरीके से आपका मैंने जो आइंस्टाइन का ए एंड बी कोएफिशिएंट था, चूँकि वो काफ़ी, अ, कहना चाहिए लेंदी गया था और कई टुकड़ों में आपको एक्सप्लेन कर पाई थी, उसको मैंने पूरी तरीके से एक बार में आपको पूरा सॉल्व करके दिखा दिया। और इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन जो कि bsc वालों के लिए भी और बीटेक वालों के लिए भी 10 मार्क्स के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट, लॉन्ग टेक के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आप इस तरह से कर सकते हैं। मैंने जो आपको क्लूज़ दिए हैं वो क्लूज़ ज़रूर याद रखेंगे कि वहाँ 1 बनाने के लिए डिवीज़न किसका लेना है, 1 2 यानी कि energy नंबर 1 से 2 में आना, 2 1 मतलब 2 में आना, 1 2 2 1 में कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। पहले प्रोबेबिलिटी निकालना, फिर रेट निकालना, फिर थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट लगाना। थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट भी ध्यान रखना कि थर्मल इक्विलिब्रियम स्टेट पर दो चीज़ें मिलेंगी कि एक तो ये दोनों रेट इक्वल होंगे और दूसरी चीज़ ये कि दोनों ये आइंस्टाइन कोएफिशिएंट जो होंगे, जो 1 से 2 में हैं और जो 2 से 1 में हैं, जो स्टिमुलेटेड के लिए हैं, ये दोनों भी इक्वेशन क्या होंगे, इक्वल होंगे। इन दोनों के लिए चूँकि ये डायरेक्ट यूज़ किए गए हैं तो इनको ज़रूर मैं कहूँगी कि इनको भी आपको याद लगभग करना होगा, क्योंकि ये आपने खुद फाइंड आउट नहीं किए हैं, डायरेक्ट यूज़ किए हैं, तो इनको थोड़ा याद आपको रखना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप इस कहना चाहिए डेरिवेशन को बहुत अच्छे से, बहुत सरल तरीके से याद कर सकते हैं। आपको मिलती हूँ मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में रूबी LASER और हीलियम नियॉन LASER के साथ में। Thank you.